मैसल्फ सर्वेश वर्धन और आज क्लास में हमने लग टेस्ट्रेटिक्स का दो कोस्टन लिया है यह दोनों कोस्टन क्वास लोप पर बेस्ट है और एरोडोप के बुक से लिया गया है कोस्टन नमर 3.51 और 3.53 यह दोनों कोस्टन आप ध्यान से देखेंगे तो देखने में इस जैसा लगता है लेकिन दोनों के दोनों प्र वाले के सोचने का जो टरीका है दोनों डिफरेंट है अगर 3.51 का से कंशेट्ट अगर 3.53 वाले कोस्टन में लगा देंगे तो गलत हो जागा यह दोनों कॉस्टन का हम एक-एक कर diu당 करे हैं कि आखिर यह दोनों problem में difference क्या है और यह इस type के problem को solve करने का तरीका क्या होना चाहिए किस तरह से proceed करना चाहिए इसी के चर्चा हम आज के class में करने जा रहे हैं question number 3.51 में कहा जा रहा है कि the field potential in a certain region of a space depends only on the x coordinate as phi is equal to minus a x q plus b where a and b are constant find the distribution of a space chart density raw x मतलब volume chart density find करना है x के function में दूसरा question है 3.53 इसमें कहा गया है कि the field potential inside a charge ball depends only on the distance from the center phi is equal to a r square plus b where a and b are constant find the space chart density raw r depends inside the ball कहने का मतलब है इसमें भी volume chart density find करना है radius के term में ठीक है तो यह दोनों question अगर आप देख रहे होंगे तो पहला वाला question जो है one dimensional field है और second number जो question है वो three dimensional है यह दोनों question को हम बारी बारी से deal कर रहे है आप ध्यान से देखेंगे यह दोनों में difference क्या है आप यह देख रहे होंगे कि 3.51 में electric potential x का function है मतलब सिर्फ x पर depend करता है तो हमको पता है हमको x direction में electric field निकालना है तो इस function को x के respect में करेंगे with negative sign x is equal to minus dv लिखा है मैंने phi के पर भी लिख दिया है लिखा है तो minus dv by dx जहां भी जो है potential है तो यह हमारा differentiation करने पर आएगा 3x square कहने का मतलब है कि यहां जो electric field है वो x का function मिल गया वह आप यहां से आपको दिख रहा होगा electric field है एक्षा function है 3x square है जहने का मतलब है जैसे एक डायरेक्शन में बढ़ेंगे जैसे एक डायरेक्शन में बढ़ेंगे वो इससे electric field की value बढ़ रहा है तो हम लोग माल लिते हैं यहां पर origin है ठीक है और यहां से x distance पर हम एक surface ड्रॉ किये है यह ठीक है फिर हम dx distance दूर फिर एक surface ड्रॉ किया है electric field के perpendicular है मतलब x axis के perpendicular और यहां पर हम एक q wide form कर लिया है dx thickness का तो यहां हमने dx thickness का q wide form किये हैं जिसका यह face का area यह left और right वाले face का area हमने capital A माना है ठीक है इस q wide के लिए अगर हम gauss law लगाते हैं ठीक है गौस law का statement हम लोगा क्या है कि कि किसी भी close surface में electric flux की value charge enclosed by epsilon not के बराबर होगा सारे surface से मैं सबसे पहले flux निकलना हूँ तो आप यहां ध्यान से दिखेंगे कि जो उपरवला surface है उपरवला surface है area vector अपर डारेक्शन में है ठीक है और electric field हमारा right side में है दोनों के बीच में 90 गडी है इस surface से flux 0 होगा ठीक उसी तरह से downward जो surface है उ electric field हमारा right side में है दोनों के बीच में 90 गडी है तीसे भी flux 0 होगा ठीक उसी तरह से front surface और back surface यह चारो surface से मतलब upper lower front और back यह चारो surface से electric flux का value 0 होगा अब रही बात हमारा left surface और right surface तो माल लेते हैं कि x coordinate पे electric field की value x है और यहां से dx distance से बढ़ गया है तो यहां जो coordinate होगा इस point प x होगा और यहां पर electric field की value होगा e x plus dx अब हमें left surface और right surface से flux निकलना है left वाले surface के लिए देख सकते हैं कि electric field हमारा right side में है और area vector left side में है तो यहां पर जो flux होगा वो होगा e x ठीक है इन्टु ए इन्टु कॉस एक्स जगरी उसकी वज़ए से यह minus आयना है और यह जो surface है हम active field हमारा right side में है area vector हमारा right side में है तो flux का value होगा e x plus dx इन्टु एरिया ए इन्टु कॉस जगरी उटल क्यूबाइट के थुरू यह हमारा total flux की value इतना हुआ और यह हमारा equal होना चाहिए charge in closed के तो इसका volume होगा हमारा कितना तो आप यहां से देख सकते हैं कि यह dx हमारा dx हमारा यह thickness है cross section area a है तो a dx हमारा volume हो जागा dx की value बहुत कम है तो हम इस dx लेंद के लिए हम रो का value constant मान सकते हैं तो यह q byte के अंदर जो charge होगा वो row a dx यह total charge हो गया in closed by epsilon not चेक है तो आप यहां से देख सकते हैं area a जो है दोनों तरब से कर जाएगा और dx से यह हमारा यह ठीक है यह differentiation का definition है ठीक है e x plus dx minus e x better dx जो होगा यह differentiation of electric field with respect to x होगा is equal to row by epsilon not तो यह हम formula one dimensional field के लिए हम लोग apply कर सकते हैं अब हम इस case में हम इसको apply कर रहे हैं तो electric field का हमें formula आया हुआ है electric field 3a x square आया हुआ है ठीक है इसमें value put कर लेते हैं वह हमें रो का function मिल जाएगा इस function में electric field d by dx electric field का function 3a x square put कर दिए is equal to row by epsilon not row का value आगिया 3a epsilon not x ठीक है यह हमारा शोलू सुन होगा तो इस तरह से हम one dimensional field के लिए जिसमें potential हमारा सिर्फ एक direction में भैरी करता है वह इसके लिए हम यह formula apply कर सकते हैं 3.52 में कहा जा रहा है कि electric field जो है वो radially vary कर रहा है radially vary करने का मतलब क्या हुआ कि इस तरफ इस तरफ इस तरफ से इस पॉइंट से ऐसा लग रहा है कि electric field lines निकल ला हूँ तो अगर ऐसा variation है तो इसको one dimensional नहीं कहेंगे यह three dimensional variation है इस case में हम पहला वाला जो हम लगाए है d e by dx is equal to rho by epsilon node नहीं लगा सकते हैं तो इसको solve करने का क्या तरीका होना चाहिए उसी की चर्चा हम अभी कर रहे है तो इसके लिए हमने क्या किया है r radius का Gaussian spherical surface माना है तो सिमेट्री कहता है कि हर जगा है electric field का value सेम होना चाहिए इस close surface के लिए अगर हम gauss theorem लगाते हैं तो इस spherical close surface से total flux की जो value होने चाहिए इस sphere के अंदर total charge बटा epsilon node के बराबर होना चाहिए अब हमें पता है कि यह spherical surface के हर point पर electric field के जो value है वो radial direction में है और area vector अगर हम कहीं पर consider करते हैं यह element consider करते हैं तो यहाँ पर अगर ds area अगर consider करते हैं तो area vector भी हमारा outward होगा मतलब यहाँ पर electric field और area vector के बीच का जो angle होगा वो 0 degree होगा तो अगर हम यह चोटा सा surface से अगर हम flux निकालते हैं यहाँ से flux की जो value होनी चाहिए और कि इतना होना चाहिए e into ds into cos 0 degree अब इसको integrate करेंगे surface के हर point पर e का value same है तो हम e को हम integration से बाहर भी कर सकते हैं और ds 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 area कर लेंगे तो total surface area हो जागा तो r radius का है तो total surface area 4 pi r square होगा तो total flux की value जो होगा e into 4 pi r square होगा तो हमारा left side में इस integration का value आया e into 4 pi r square है अब हम volume chart density के बारे में बात कर रहे हैं यह confirm नहीं कह सकते हैं कि rho का value constant होगा या नहीं होगा ठीक है लेकिन इतना जरूर कह सकते हैं कि चुकि यह electric field radial direction में है symmetric है इसलिए volume chart density जो होगा वो भी r का ही function होगा इसलिए क्या किया है कि x distance पे dx thickness का यह हमारा spherical cell हो गया अब हम इसके अंदर charge कितना enclosed है वह हमने find कर रहे हैं तो माल लेते हैं कि चुकि thickness बहुत कम है इसलिए rho हम constant मान सकते हैं 4 pi x square surface area dx हमारा thickness हो गया तो total volume हो गया 4 pi x square dx ठीक है तो 4 pi x square dx हो गया volume ठीक है रो हम पूरे volume के लिए constant है तो रो से multiply कर दिए तो total charge हो गया ठीक है ठीक है dx thickness में और ऐसा ऐसा सेलिए यहां से लेकर के center से लेकर के small r तक consider करना होगा तो ऐसे function का हमको integrate करना परेगा 0 से लेकर के small r तक तो इससे हमें क्या मिलेगा कि इस जो Gaussian surface के अंदर total charge का value कितना है वो मुझे मिल जागा यहां पे ठीक है तो यह हमारा total charge हो गया in close by Gaussian surface अब बाई epsilon note हमने कर दिया ठीक है अब देख सकते हैं हमारे question में phi का value है मतलब potential का variation का equation दिया हुआ है potential जो vary कर रहा हो radially vary कर रहा है तो उसका equation दिया हुआ है a r a square plus b अब हम चाहते हैं elective field radial direction में तो हम लोग क्या करेंगे अगर elective field आप radial direction में चाहते हैं तो इस function को r के term में differentiate करना होगा with negative sign मतलब er is equal to minus d5 by dr ठीक है तो हमारा यह differentiate करने पर आएगा minus 2 a r अब इस elective field का formula मुझे मिल गया अब इसकी value हम यहां पर put कर देते हैं e r की value इतना put करेंगे तो यह हमारा आएगा यहां पर यह minus 2 a r cube minus 2 a r cube यह integration rho x x square dx ठीक है अब मुझे यह function मिल गया अब हम क्या करते हैं दोनों तरफ differentiate करते हैं flip side के अगर हम differentiate करते हैं तो इसको differentiate करेंगे तो आएगा minus 2 a r की differentiation हो जागा 3 r square तो यह total हो जागा minus 6 a r square और right side का differentiation जागर करेंगे तो इसमें करते क्या है definite integration का differentiation करने में हम लोग क्या करते हैं कि जो अंदर है जो अंदर है वो हो बहु पुट करते हैं x के जाए पर output कर देते हैं ठीक है तो यह हमने यहां से आ गया rho r r square चीक है उसके बाद जो upper limit है upper limit को एक r के term में differentiate करते हैं तो upper limit को r के term में differentiate करेंगे तो dr by dr होगा dr by dr का value 1 हो जागा तो यह पूरे उपर वाले का differentiation हागा हमारा rho r into r square अबटा यह हो गया epsilon not तो यहां से rho r का function आएगा minus 6a epsilon not integration का जो formula हमने use किया है उसको उसके बारे में ज़रा आप समझ लेंगे different integration का अगर हमें differentiation निकालना है तो हम लोग क्या करते हैं इस r के जग़े पर इस r के जग़े पर gx की value पूट कर देते हैं तो यह हमारा हो गया f gx चिक है उसके बार gx को x के टब में differentiate करते हैं इस formula का हमने use किया है hx होता ही है यह यहां पर gx यह हो गया f r dr तो यह इसका value होता हमारा f gx ठीक है differentiation of gx dx minus फिर r के जग़े पर हमें hx पूट करते हैं f hx differentiation of hx dx ठीक है यह property है इस property का frequently यूज़ कर सकते हैं दिहां सुनेंगे इस method का use हम लोग नहीं कर सकते हैं one dimensional में क्योंकि one dimensional ऐसा Gaussian surface नहीं मान सकते हैं यह दोनों question जो है 3.51 और 3.53 वो दोनों अलग-अलग है देखने में यह जैसा लग रहा होगा दोनों अलग-अलग है दोनों का सूचने का तरीका अलग-अलग है ठीक है दोनों को solve करने का तरीका अलग-अलग है तो जैसा question होगा वैसे आप use करेंगे इस वीडियो को आप अधिक सधिक करें अगर अपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम और अच्छे topic पे हम आपके सामने वीडियो solution लेकर के आपके सामने उपस्थित हो और आपके अधिक से अधिक problem को हम दूर करें शॉट ओट कर सकें अगर आपको और भी कोई problem हो box में उस topic का नाम लिख दें जिस पे हम वीडियो solution हम आपको provide कर देंगे तब तक के लिए थैंक्यू आज बिहार का election है ठीक है आप सोच समझ कर भोट दे मैं किसी party का नाम नहीं दूँगा लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि आप जितने भी strength और हम सभी प्रश्चा गण है वो निफिकर रूप से पट्णा में रहकर के पूरे बिहार के बच्चे हमारे पट्णा में आकर के पढ़ते हैं पेरेंट्स निफिकर रहते हैं कि हमारा बच्चा सुरक्षित होगा उस सिर्फ नितिश जी के एक आरण है